आपने कभी नोटिस किया है कि मॉडल्स जो होते हैं उनके बाल ऑन स्क्रीन तो अच्छे रहते ही हैं और ऑफ स्क्रीन भी उनके बाल अच्छे रहते हैं? तो वो सारे सीक्रेट्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ताकि आप में से जिनको बालों से रिलेटेड बहुत ज़्यादा समस्या है, आपके बाल फ्रीजी हो रहे हैं, ड्राई हो रहे हैं, उसमें डैंड्रफ आ रही है, तो इस रूटीन से, जो हेयर केयर रूटीन मैं आज आपको बताने वाला हूँ, उससे आप मुक्त हो जाएंगे अपने इस समस्या से। मैं यकीन के साथ इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि यही एक ऐसा रूटीन है जो लॉन्ग टर्म में काम आया है मेरे। देखिए, सबसे पहली चीज़ जो मैं एक सिंपल सा फॉर्मूला लगा के रखता हूँ वो है कि मेरे बालों पर कोई भी ऐसा वैसा शैम्पू मैं नहीं लगाता। मैं सिर्फ नॉन कॉमेडोजेनिक और पैराबेन फ्री शैम्पू से अपने बालों को धोता हूँ। और अगर आप ये गलती कर रहे हैं कि टीवी पे ऐड देखा और उस ऐड से इन्फ्लुएंस होकर आप वो शैम्पू यूज़ कर रहे हैं, तो आप ही इसके विक्टिम बनेंगे, आपके बाल को सफ़र करना पड़ेगा। तो अगर आप गलती आप कर रहे थे तो प्लीज़ मत करिएगा। जो टीवी पे आप ऐड देखते हैं वो सच नहीं होता है। नीचे नीचे छोटा सा लिखा रहता है डिस्क्रिप्शन में, note this product contain this, कभी पढ़िएगा। तो प्लीज़ ऐसे शैम्पू जिसमें बहुत ज़्यादा सुगंध हो या ऐसे शैम्पू जिसमें बहुत ज़्यादा रंग हो, उनका इस्तेमाल से आपको बचना है। उससे ज़्यादा आपके ड्राइनेस बढ़ती है बालों पर, और यही ड्राइनेस अगर अनट्रीटेड रहती है तो उससे इचिंग होती है एंड then further on आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है। एक चीज़ और मैं बता दूं, और ये बहुत कम लोग जानते हैं, आपने अक्सर देखा होगा जो लोग शैम्पू करते हैं वो शैम्पू अपने बालों पर करते हैं, लेकिन हम एज अ मॉडल इस चीज़ को फॉलो नहीं करते। हमें स्ट्रिक्टली एडवाइस किया जाता है कि जो शैम्पू होता है उसका काम है आपके स्कैल्प को साफ रखना। तो आपको जो शैम्पू यूज़ करना है वो अपने स्कैल्प पे यूज़ करना है, ना कि बालों के टिप्स पे। अक्सर लोग गलती करते हैं, वो बालों को लेते हैं और बालों पर ये जो बाल है ना, इस पर शैम्पू लगाने लगता है, जबकि आपको अपने स्कैल्प को साफ रखना है। अगर आपकी स्कैल्प साफ रहेगा तब बाल अच्छे से रिग्रो भी होंगे और वो मॉइस्चराइज लगते हैं। तो अगर आप ये गलती कर रहे थे तो आज से ये गलती करनी आपको छोड़ देनी है। शैम्पू किस चीज़ के लिए है? आपके स्कैल्प को साफ रखने के लिए। अब सवाल यहाँ पे ये उठता है कि हमें स्कैल्प को साफ क्यों रखना पड़ता है। देखो, आपने एक टर्म सुना होगा product build up. Product buildup का मतलब ये होता है कि over the period of time आप जो भी प्रोडक्ट अपने बालों पे लगाते हो, चाहे वो तेल हो, चाहे वो शैम्पू हो, चाहे वो कंडीशनर हो या किसी और तरह का कोई भी हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट हो, वो पूरी तरह से साफ नहीं होता है एक बार में। और ग्रेजुअली अगर वो ठीक से साफ नहीं होता है तो वो जमता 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 काले रंग की पपड़ी में तब्दील हो जाता है, फिर उससे आपको फंगल इन्फेक्शन होता है बालों में। तो इसी वजह से शैम्पू इस उद्देश्य के साथ यूज किया जाता है कि आपसे जितनी भी वो गंक है स्कैल्प से वो निकाली जाए। तो हमेशा याद रखना कि शैम्पू प्लीज स्कैल्प पे यूज करना, बालों पर अवॉइड करना। मतलब बालों पे तो लगेगा ही, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन वो बाल अपने आप धो के निकलता है। जब आप पानी डालते हो ना अपने सर पे, तो वो पानी जब पड़ता है और शैम्पू का जो झाग बन के निकलता है, उससे बाल अपने आप साफ हो जाते हैं। आपको अलग से शैम्पू उस पर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। मेन एम क्या रखना है आपको कि अपने स्कैल्प को आपको टारगेट करना है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ अच्छे शैम्पू के नाम बता देता हूँ जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, और मुझे किसी भी शैम्पू से भाई पैसे वैसे नहीं मिले हैं, मैं आपको सही बताऊँ, <laughs> मैं ये सारे शैम्पू यूज़ कर चुका हूँ, मेरे फेवरेट हैं ये। देखो, सबसे पहला नाम सीबामेड का आता है। सीबामेड का काफ़ी अच्छे शैम्पू आते हैं।
इसके साथ ही बायोटिक के काफ़ी अच्छे शैम्पू हैं, इसके साथ ही न्यूट्रोजीना के काफ़ी अच्छे शैम्पूज हैं। इन तीनों ब्रांड्स में आपको डेली यूज़ के शैम्पू भी मिल जाएंगे, इन तीनों ब्रांड्स में आपको आपके हेयर की क्वालिटी के हिसाब से शैम्पू भी मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके डैंड्रफ है तो आप एंटी डैंड्रफ शैम्पू जिसमें कीटोकोनाजोल होगा वो चुनेंगे। अगर आपके बाल पतले हैं तो आप एक ऐसा शैम्पू चुनेंगे जो आपको एक थिकर वॉल्यूम प्रदान करे, ठीक है। हमेशा याद रखना जो भी आपका गोल हो उस बेसिस पे आपको शैम्पू चुनना है। लेकिन let's just say आपके बाल बिल्कुल सही हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बस बाल वॉश करने हैं, तो हिना शिकाकाई का पाउडर बना के अपने पास रखिए। आंवला हिना शिकाकाई का पाउडर आता है बाजार में, उसे ले लीजिएगा, या बाजार से आप कच्चे इस सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स ला के घर में पीस के एक पाउडर बना लीजिएगा और नहाते वक्त सिंपली गीले बालों में आपको इसे अप्लाई करना है और अपने बाल धो लेना है। आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत ज़्यादा सिल्की रहेंगे और अच्छे से धुल भी जाएंगे, ठीक है। ये हैक आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नेक्स्ट स्टेप आता है आपका कंडीशनिंग। कंडीशनिंग का इस्तेमाल हम लोग इसलिए करते हैं ताकि आपके बालों को मॉइस्चराइज रख सके, लेकिन बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं। वो गलती ये है कि कंडीशनर को भी स्कैल्प में भर भर के लगाते हैं। भाई कंडीशनर आपके बालों के लिए बनाया है, बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए बनाया है। जैसे स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए मॉइस्चराइजर बनाया है, बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए कंडीशनर क्या ईजाद किया गया है। नाउ गलती यहाँ पे होती है कि बाल जब हम शैम्पू से धोते हैं, शैम्पू से धोने के बाद बाल ड्राई होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि essential oils तो स्ट्रिप आउट कर ली शैम्पू ने। अब बालों में वापस से मॉइस्चराइजेशन कहाँ से आएगा? तो मॉइस्चराइजेशन के लिए हम कंडीशनर का इस्तेमाल करते हैं। तो इसी वजह से हमेशा जब भी आपको कंडीशनर यूज करना हो तो टिप ऑफ योर हेयर से लेके ये, ये टिप, ये टिप हो गई आपकी हेयर की, और mid section of your hair तक ही आपको कंडीशनर अप्लाई करना है। ये जो स्कैल्प का एरिया है इसे नहीं करना। कंडीशनर को अप्लाई करने का सबसे अच्छा तरीका मैं बता देता हूँ। जब बाल गीले हों नीचे मुंह कर दो, ये बाल सारे आगे की तरफ आ जाएंगे और कंडीशनर सिर्फ इस तरह से अपने बालों पर, जैसे मैं दिखा रहा हूँ डेमो में, इस तरह से आपको लगाना है, ठीक है, इस तरह से। इससे क्या होगा, कंडीशनर जो है सिर्फ और सिर्फ आपके बालों पे लगेगा, ना कि आपके स्कैल्प के ऊपर। तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे कंडीशनर के। अगेन कंडीशनर किस तरह का लेना है, जिस कंपनी का आप शैम्पू लेंगे, जैसे कि सीबामेड का आपने शैम्पू लिया तो सीबामेड का कंडीशनर ले लो। चीज़ों को जितना सिंप्लीफाई करके रखोगे ना, लाइफ उतनी आसान बनेगी, वरना दुनिया भर के कंडीशनर आते हैं, ये पड़ा हुआ है उसमें वो पड़ा हुआ है, कुछ नहीं होता उनसे। मैं बता रहा हूँ आपको non comedogenic medicated simple plain Sebamed सबसे बढ़िया सस्ता टिकाऊ। ट्राई करके देख लेना, रिजल्ट ना आए तो मुझे बता देना भाई, मेरे को तो रिजल्ट आते हैं अच्छे। और जिन लोगों ने भी यूज़ किया है, सीबामेड एक अच्छी कंपनी है। सीबामेड नहीं तो और भी बहुत अच्छी कंपनी है, जैसे कि बायोटिक है, वो भी अच्छा प्रोडक्ट्स बनाती है, रेक्विल है, वो भी अच्छे कंडीशनर्स बनाती रहती है। नंबर थ्री, आपको जो है ऑयलिंग का सहारा लेना है। अब ऑयलिंग के लिए बहुत सारे तेल आते हैं, कौन सा ऑयल लगाना है आपको? ऑयलिंग में आपको लेना है आर्गन ऑयल का सहारा। I know थोड़ा सा महंगा आता है, लेकिन यार ये तीन चार महीने बहुत ही आराम से चल जाते हैं ऑयल्स। इनफैक्ट छः महीने तक चल जाता है अगर आप सही क्वांटिटी में लगा रहे हो। कब लगाना है? हफ्ते में आप एक बार लगाएंगे रात के वक्त, दैट्स इट.
हफ्ते में एक बार रात के वक्त आपको आर्गन ऑयल या कोकोनट ऑयल या ऑलिव ऑयल, इन तीनों ऑयल में से आपको जो पसंद हो या जो अवेलेबल हो आपके पास, उसको आपको रात में लगाना है, अच्छे से चंपी करनी है। और चंपी से मेरा मतलब ये नहीं है कि बालों को घिस रहे हैं बैठ के, हल्के हाथों से आपको चंपी ये सर्कुलर मोशन में करनी है। मेक श्योर करना है कि आपके बाल टूटे ना। बाल सबसे ज़्यादा किस तरह से टूटते हैं? जब फ्रिक्शन पैदा होता है बाल, उससे सबसे ज़्यादा टूटते हैं। तो रात को जैसे आपने चंपी करी, अगेन सुबह आप अपने शैम्पू से बालों को और कंडीशनर लगा के बालों को धो लेंगे। जो सबसे बड़ी गलती करते हैं लोग वो ये करते हैं कि रोज शैम्पू और रोज कंडीशनर करते हैं, उससे उनके बाल बहुत ज़्यादा फ्रिजी ड्राई रहते हैं। ये गलती आपको नहीं करनी है, चाहे लड़का देख रहा हो वीडियो या लड़की देख रही हो। लड़कियों को तो खैर समझ होती है, लड़कों में कम होती है इस चीज़ की समझ। अगर आप रोज़ कर रहे हैं प्लीज़ गलती मत करिएगा भाई। आपको क्या काम करना है, सिंपल एक रूल फॉलो कर लो, तीन दिन तक आपको अपना सर नहीं धोना, तीन दिन के बाद एक बार आप सर धो सकते हैं। जिस दिन आपने सर धोआ उसके तीन दिन तक आपको सर नहीं धोना, फिर एक बार आप सर धो सकते हैं। तो ये एक अच्छा रूटीन होता है, वीक में कम से कम दो या तीन बार अपने बालों को धो रहे हैं और साथ के साथ ही मॉइस्चराइज भी कर रहे हैं वाया आर्गन ऑयल और कोकोनट ऑयल। स्टेप नंबर चार, अगर आप किसी भी तरह के हीट का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो ब्लो ड्रायर से निकली हुई हीट हो या फिर कर्ल करने के लिए जो कलर्स आते हैं वो हो या स्ट्रेटनर्स हो, उससे आपके बाल डैमेज होते ही होते हैं। एक बेस्ट हैक मैं आपको बता देता हूँ, आप अपने बालों में हल्का सा एलोवेरा लगा सकते हैं, वो एक प्री स्टाइलर का काम भी करता है और आपके बालों को वो जो हीट आप प्रदान कर रहे हैं बाहर से स्टाइलिंग के लिए, उससे बचाता भी है। तो ये हैक है, ये आप आजमा के देखना जब भी आपको किसी पार्टी वार्टी में जाना हो और आपके अपने बाल गीले हैं और उन्हें आपको सुखाना है। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, कई सारे लड़के और लड़कियाँ भी रोज़ ब्लो ड्रायर या रोज़ हेयर स्ट्रेटनर का इस्तेमाल करते हैं। देखो स्ट्रेटनर से तो आपके बाल वैसे भी पतले होंगे ही होंगे, लेकिन अगर आप ब्लो ड्राइंग भी कर रहे हैं ना, उसके लिए एक और हैक मैं बता देता हूँ जो मैं पर्सनली फॉलो करता हूँ। इसके लिए करना क्या है, आपको simple plain silk based towel लेनी है। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, सिल्क बेस्ड टॉवल। क्यों? क्योंकि जो टॉवल सिल्क बेस्ड रहेगी वो आपके बालों पे फ्रिक्शन कम पैदा करेगी, जिससे आपके बाल एक तो टूटेंगे नहीं। दूसरी चीज़, आपको पंखे के नीचे बैठ जाना है, अपने बाल इस तरह से करके और हल्के से टॉवल से रब करते रहना है जब तक कि वो सूख ना जाए। ये एक तरीका है बालों को सुखाने का। दूसरा तरीका है कि आप सीधा बाहर जाएं, बालकनी में बैठ जाएं धूप के पास और सेम प्रोसेस करें अपने बालों के साथ, हल्के हल्के हाथों से अपने बालों को सुखाएं। इससे दो चीज़ होंगी, आपके बाल भी सूख जाएंगे और आपको विटामिन डी थ्री भी मिल जाएगा, जिससे आपकी स्किन पर एक ग्लो भी आता है और आपके बाल भी अच्छे रहते हैं। स्टेप नंबर पाँच, और ये गलती के कारण बहुत सारे लोग अपने बालों को गंवाते हैं। ये गलती क्या है? एक ऐसा पिलो का इस्तेमाल करना या ऐसे पिलो कवर का इस्तेमाल करना जो सिल्क बेस्ड ना हो। अगर आप नॉर्मल पिलो कवर का इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने पिलो के ऊपर चढ़ा रखा है, तो वो फ्रिक्शन पैदा करता है रात को सोते वक्त, जिसके कारण आपके देखा भी होगा आपने कई बार कि मेरे बेड पे बाल पड़े हुए मिलते हैं या फिर मेरे तौलिया में बाल आ जाते हैं कई बार। तो इस वजह से भी होता है कि ज़्यादा फ्रिक्शन आप जब अपने बालों को देते हैं, और क्योंकि बाल गीले होते हैं तो टूटते हैं, और जब आप सो रहे होते हैं तो बाल एक दिशा में होते हैं, अगर हल्का सा भी और फ्रिक्शन लगा तो वो कट से टूट जाते हैं, खासकर जब वो वीक होते हैं।
इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और मैं सही बता रहा हूँ, अगर इसमें से आपने सारी चीज़ें फॉलो कर ली, आपके बाल वाकई में हेल्दी होना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही कुछ परफेक्ट डाइट भी होती है, जिसके बारे में मैं आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से आपकी डाइट भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके बालों के लिए। लेकिन अगर आप अभी hair fall से सफ़र कर रहे हैं, आपके बाल बहुत फ्रिजी रहते हैं, ड्राई रहते हैं, I am pretty pretty sure कि ये रूटीन अगर आपने फॉलो करा उससे कम से कम आपको राहत ज़रूर मिलेगी। इसके साथ ही अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं, फिर चाहे हेयर, स्किन या बॉडी हो गया, तो कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो जल्द से जल्द बनाने की कोशिश करूंगा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए थोड़ा प्यार दिखा इस चैनल पे, आपका चैनल है, तब तक के लिए जय हिंद।